हेलो दोस्तों, वेलकम तूर चैनल एचस प्रो जब भी हम कोई इलेक्टिकल डिवाइस पर्चेस करते हैं तो हमें हमेशा ही एक डाउट रहता है कि डिवाइस वाटर या डस्ट पोटेक्टेड है या नहीं इस वीडियो के बाद आपके सारे डाउट खतम होने वाले हैं So, this is me, Shubham, all the way from Madhya Pradesh, India So, let's start the video पूरे विश्व में हम डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस का उप्योग अलग-अलग इन्वाइर्मेंट में करते हैं Electrical Devices पानी और थूल से सुरक्षित है या नहीं यह बताने के लिए खास तरह की रेटिंग दी जाती है इस रेटिंग सिस्टम को Ingress Protection या IP Rating कहते हैं सारी Electrical Devices में IP Rating होती है इवन जिस डिवाइस में आप यह वीडियो देख रहे हैं उसमें भी IP Rating में दो डिजिट होते हैं IP Rating का पहला डिजिट हमें Electrical Devices को Solid Object जैसे की Dust, Dirt and Body Part आदी से सुरक्षा को बताता है यह 0 से 6 तक होती है इसमें 0 डिजिट सबसे कम सुरक्षित और 6 सबसे अधिक सुरक्षित तरहाता है Rating 0 बतलाता है कि Electrical Devices या पैनल आदी में Solid Body के अगेंस कोई भी Special Protection नहीं है Protection Level 1 Electrical Devices को Large Body Parts जैसे आथ या ऐसे Objects जिनका डायमेटर 50 mm से बड़ा हो उससे प्रोटेक्षित करता है Rating 2 Electrical Devices को 12 mm डाय से अधिक Solid Objects के खिलाप सुरक्षा को दर्शाता है Rating 3 Tools, Wires and Other Similar Devices से प्रोटेक्षित करता है जिनका डायमेटर 2.5 या उससे बड़ा होता है Rating 4 Essay Solid Bodies को प्रोटेक्षित करता है जिनका डायमेटर 1 mm से बड़ा होता है Level 5 में Dust को प्रोटेक्षित करता है तथा डिवाइज में Harmful Dust जमा नहीं होने देता है Protection Level 6 में डिवाइज पूरी तरीके से Dust प्रोटेक्षित रहती है IP Rating का दूसरा डिजित बताता है कि डिवाइज लुकिट के एक्स्पोजर में आने पर कितनी सुरक्षित है Second Digit 0 से 8 तक होता है और पहले Digit की तरह 0 सबसे कम और 8 सबसे अधिक सुरक्षित दरशाता है Protection Level 0 बताता है कि डिवाइज में लुकिट या वाटर से कोई Special Protection नहीं दिया गया है और पाने के संपर्क में आने पर डिवाइज आसानी से खराब हो सकती है Rating 1 में हलकी बूनों से Electrical Device में खराबी नहीं आती है अधा 1 mm की बारे से 10 मिनट तक होने पर कोई खराबी नहीं आएगी Rating 2 डिवाइज को 15 डिगरी टिल्ड या जुके हुए पानी की बोचारों से सुरक्षित बताता है अगर डिवाइज भी 15 डिगरी जुका हो तो भी rating device को सुरक्षित रखता है Rating 3 में 60 डिगरी तक किसी भी एंगल से आने वाली पानी की बोचारों से इलेक्ट्रिकल डिवाइज को सुरक्षित बताता है Protection Level 4 में किसी भी direction से आरही बोचारों से डिवाइज सुरक्षित रहती है Protection Rating 5 में जैसा की आप चित्र में देख पा रहे है Water Jet से डिवाइज को प्रोटेक्षित करता है 6.3 mm तक की मोजल से किसी भी direction से डिवाइज सुरक्षित रहता है Level 6 में डिवाइज पावरफुल और स्ट्रोंग वाटर जैट के अगेंस्ट पोटेक्षिन देता है Level 7 में डिवाइज एक मीटर तक गहराई वाले पानी में 30 मिलर तक सुरक्षित रह सकती है Level 8 में electronic device एक मीटर से जादा गहराई वाले पानी में लंगने समय तक सुरक्षित रह सकती है अब हम कुछ examples देखते हैं किसी भी electrical device जैसे की mobile, electrical motors, electrical bulps आदी में IP इस तरह से लिखा होता है जो हमें बताता है कि device पानी और डस्ट से कितना सुरक्षित है आजकल के smartphone waterproof होते हैं जिन smartphone का IP, IP67 और IP68 तक का protection देता है वे पूरी तरीके से dust protected और water protected होते हैं बहुत सारी electrical motors में IP54 का protection होता है अरधात यह dust से protect करती हैं और device में dust जमा होने से रोपती हैं और किसी भी direction से आ रही पानी की पहचारों से device को सुरक्षित रखती हैं झाल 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 झाल